नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? तो जी ये है एक रिक्वेस्टेड वीडियो। तो उनकी काफ़ी दिनों से रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम आप अपना जो morning routine है, EarlyMorningRoutine है, वेकअप से लेके मतलब उठने से लेके ब्रशिंग तक और साफ़ सफाई तक सब कुछ शेयर कीजिए। तो आज उन्हीं की रिक्वेस्ट पे वीडियो मैंने बनाया है। तो जी सुबह के साढ़े पाँच से मतलब बाद में मैं उठी हूँ, क्योंकि उठ तो पहले ही जाती हूँ, लेकिन कृष्णा को फिर दूध दाध पिला के दोबारा लिटा के मैं फिर पौने छः बजे के करीब उठी हूँ। और यहाँ पे बच्चों को लिटा के मैं जा रही हूँ अपने रोज़मर्रा के काम करने के लिए। सबसे पहले फ्रेश वगैरह होना है उठ के, और उसके बाद ब्रशिंग वगैरह है। तो जी बस यहाँ पे अब मैं मुँह धोऊंगी और उसके बाद ब्रश वगैरह करूँगी, और उसके बाद जो है मैं क्या बोलते हैं उसको चाय बनाऊँगी अपने लिए और कृष्णा के डैडी के लिए। तो जी काफ़ी दिनों से वो बोल रहे थे कि मैम आप मेरी रिक्वेस्ट वीडियो नहीं बना रहे हैं, सबकी रिक्वेस्ट पे आप बना रहे हैं। तो जी ऐसा नहीं है कि मुझे कोई पर्सनल आपसे इशू है, बस तब जब टाइम लगता है तो तभी कोई काम होता है, और जब टाइम आता है तभी काम एकदम से हो जाता है। तो आज मुझे मौका मिला था आपकी वीडियो पूरी करने का, तो सो मैंने आपके लिए कर दी। तो जी बस यहाँ पे मैंने ब्रशिंग वगैरह कर लिया है और अब मुझे जाना है किचन में। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ दूध, बच्चों के लिए मैं दूध बनाऊँगी अपने और इनके लिए चाय बनाऊँगी। तो यहाँ पे बच्चों के लिए दूध गर्म कर रही हूँ मैं। और पीहू के मेरी आज अब मतलब स्कूल खुलने लगे हैं, ये फ्राइडे का दिन है, मतलब आज ही की वीडियो है ये अर्ली मॉर्निंग की। और पीहू के स्कूल हमारी खुलने लगे हैं, ओड इवन वाला सिस्टम हो रखा है कि एक दिन लड़के जाएंगे एक दिन लड़कियां जाएंगी। तो पीहू को हमारी सोमवार, बुधवार और शुक्रवार को स्कूल जाना है, तो आज उसको स्कूल जाना था। तो बस बच्चों को उठाने से पहले मैं उनके लिए दूध बना दूंगी और अपने लिए चाय। तो जब तक चाय पक रही है, दूध गर्म हो रहा है, तब तक जो ये रात के बर्तन धोए हुए थे वो मैं उसमें रैक में लगा दूंगी, मतलब लगा देती हूँ। तो जो मेरा मॉर्निंग का रूटीन है ये मोस्टली वही होता है जो मैं करती हूँ। और जैसा बच्चे जाएंगे, मतलब पीहू स्कूल जाएगी तो उसकी स्पेशल डिमांड थी कि मम्मा आलू के पराठे बनाइए। तो यहाँ पे मैंने बस आलू भी उबलने के लिए रख दिए थे साथ के साथ। मैंने कहा जब तक मैं पराठे बनाऊंगी तब तक ये ठंडे हो जाएंगे अच्छी तरह। तो बस यहाँ पे मैंने आलू रख दिए हैं बॉईल होने के लिए, दूध ठंडा होने के लिए रख दिया है और चाय भी पक गई है। तो मैं अपने लिए और कृष्णा के डैडी के लिए चाय लेके जाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने लगा ली है चाय मेरे लिए भी और इनके लिए भी। वैसे तो ये मेरे से पहले उठ जाते हैं, पर इनकी आदत क्या है कि जब मैं उठती हूँ तो ये उसके बाद सो जाते हैं लेट के। तो ये बाहर आके मतलब कमरे में लेटते हैं, लेकिन इनकी आदत ऐसी हो रखी है कि आके थोड़ी देर बाद थोड़ी देर कमरे में सोएंगे ये, उसके बाद आके फिर ये बाहर लेट जाते हैं यहाँ पे। पता नहीं क्यों, क्या इनको दिक्कत है। एक तो इनको नींद बहुत कम आती है तो ये मतलब परेशान रहते हैं, पता नहीं क्यों टेंशन सी में रहते हैं। तो इस वजह से बस ये यहाँ पे आके लेट जाते हैं। तो सुबह की चाय पी रहे हैं हम दोनों, और पर्दे मैंने खोल दिए हैं ताकि थोड़ी सी ताज़ी हवा आ जाए, धूप तो नहीं आती सुबह की।
और यहाँ पे बस चाय वगैरह पी के थोड़ी देर बात करके बैठ के यहाँ पे मैं आ गई हूँ साफ़ सफाई करने के लिए। तो बच्चे अभी लेटे पड़े हैं, कृष्णा को मैं नहीं उठाऊंगी लेकिन पीहू रूही को मैं उठा दूँगी, क्योंकि फिर दोनों नहा धो लेंगी स्कूल जाने के लिए, फिर बच्चे जो है लेट हो जाते हैं, तो इसीलिए बस मैं उनको उठा दूँगी। और ये फोल्डिंग हमने अभी बनवाया है क्योंकि ये नहीं था तो परेशान हो रहे थे हम सारे के सारे ही, क्योंकि एक कमरे में नहीं लेटा जाता था सारों पे, तो इसी वजह से फिर अब ये फोल्डिंग हमने बहुत टाइम के बाद ये बनवाने के लिए आया है। और यहाँ पे बस मैं जो कपड़े हैं ओढ़ने के वो तय करके रख दूँगी। पीहू रूही दोनों उठ गई हैं, और क्योंकि अभी हम मतलब वैसे तो ज़्यादातर बाहर ही रहते हैं जहाँ सोफे होते हैं और सोते इस कमरे में हैं, तो बाकी जो दो कमरे हैं वो साफ़ सुथरे ही रहते हैं, कोई उनमें गंदा नहीं होता, तो मुझे उन्हें साफ़ सफाई करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो यहाँ पे मैं करने लगी हूँ झाड़ू, और बच्चे ब्रश वगैरह कर रहे हैं। कृष्णा के डैडी जो हैं वो बच्चों को नहलाने के लिए पानी लगा के गए हैं, क्योंकि अब मौसम में यहाँ पे थोड़ी सी ठंडक होती है और सुबह को जब जल्दी नहाते हैं तो बच्चे फिर कहते हैं कि नहीं मम्मा ठंड लगती है, तो इसी वजह से उनके लिए पानी लगा दिया है। और ये भी नहाने लगे हैं, उसके बाद ये दोनों बेटियों को नहला देंगे। असल में वो नहा तो लेती हैं खुद से दोनों की दोनों पीहू रूही, लेकिन जब शैम्पू करना होता है तो उनसे शैम्पू अच्छी तरीके से नहीं होता बालों में, तो फिर ये करवा देते हैं। और आप कोई बोल रहा था मुझे कि आप भैया से सारा काम करवाती हो, तो जी ऐसा नहीं है, हम दोनों हैं घर में, बच्चे हैं, तो एक दूसरे की हेल्प हो जाती है और कुछ नहीं, तो ऐसा नहीं है कि काम उनसे करवाते हैं जी, जो लेडीज़ के काम है वो खुद ही करती हैं। तो खैर देखिए यहाँ पे मैंने झाड़ू लगा ली है और अब मैं लगा रही हूँ पोछा, और ये पीहू के डैडी इनको नहला रहे हैं अब दोनों बहनों को। तो सारे कमरों में मैं पोछा लगा लूँगी। और ये जो वीडियो है मैंने जन्माष्टमी के बाद अब मैं वीडियो बना रही हूँ आज, क्योंकि इस बीच मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी, मतलब मंडे की जन्माष्टमी थी तो उसके बाद मेरी तबीयत ख़राब थी, पता नहीं क्या दिक्कत हुई मुझे। और टेस्टिंग वगैरह के लिए बोला है तो टेस्ट करवा के आई थी मैं कल, और उनकी रिपोर्ट अभी नहीं आई है, तो रिपोर्ट जब आ जाएगी उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि क्या प्रॉब्लम हो रखी है। लेकिन हाथों पैरों में मुझे बहुत दर्द हो रहा था, बहुत ज़्यादा, और मुझे बीपी लो की दिक्कत भी बहुत होने लगी है, तो जी इस वजह से। तो बस यहाँ पे देखिए अब मैं पोछा लगा ले रही हूँ, और पोछा लगाने के बाद जो है मैं करूँगी क्या बोलते हैं उसको, नहाऊँगी धोऊँगी, और कान्हा जी को भी मैं नहलाऊँगी। बच्चों को दूध दे दिया था पहले ही, दोनों बेटियाँ नहा ली हैं। यहाँ पे रूही जो है अपनी जो काम है स्कूल का वो कर रही है, तो कंप्यूटर के पास खड़ी हुई वो कर रही है अपना काम। और उसके बाद यहाँ पे मैं पोछा लगा ले रही हूँ सारे में, बाहर को भी मैं थोड़ा सा गेट के आगे को पोछा लगा देती हूँ, नहीं तो जो आंटी है मतलब जो मकान मालिक हैं वो यहाँ पे रोज़ ही धोते हैं, और इसीलिए बस मैं अंदर ही अंदर लगा देती हूँ पोछा। तो यहाँ पे पोछा लगा दिया है मैंने। उसके बाद मैं खुद भी नहाई हूँ, बाल वगैरह किए हैं, अपना श्रृंगार किया है जो करना है। फिर मैंने कान्हा जी को नहलाया, उनका श्रृंगार किया। तो पीहू रूही मतलब नहला भी देती हैं, लेकिन मैंने खुद भी नहला देती हूँ, कोई भी इनको नहला देता है।
तो उसके बाद इनका भी ज़रूरी है। और जब ये सारे काम हुए थे, मतलब साढ़े सात बजे तक ये पूजा पाठ वाला काम हमारा हो गया था। उसके बाद फिर मुझे पूजा पाठ करके फिर किचन में जाना था। तो बस यहाँ पे अब कान्हा जी को तैयार करके हम फिर पूजा करेंगे। सारे ही बैठ के हम पूजा करते हैं सुबह के टाइम पे। उसके बाद बच्चे जो हैं वो अपना तैयार होने लगते हैं। जो पीहू है स्कूल जा रही है फ़िलहाल तो वो तो वो अपना तैयार होने लगती है और रूही अपने काम करती रहती है। कृष्णा अभी तक नहीं उठा था। तो जी कान्हा जी तैयार हो गए हैं और ये आ गए हैं लेके इनको पूजा घर में। तो यहाँ पे हम सबने की पूजा और उसके बाद मैं आ गई हूँ किचन में नाश्ता बनाने के लिए। तो आलू ठंडे हो गए थे तो यहाँ पे मैं आलूओं को छील रही हूँ। सारे आलू नहीं छील लूँगी मैं, जितने मुझे ज़रूरी है उतने, बाकी जो है वो मैं रख दूँगी, उनकी सब्ज़ी वगैरह बना लूँगी। तो यहाँ पे देखिए आलू मैंने छील लिए हैं जितने मुझे चाहिए। और आटा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आटे में थोड़ी सी अजवाइन डाल ली है, थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल ली है। तो अजवाइन डालने से क्या होता है, जो पराठे हैं वो नुकसान नहीं देते, नहीं तो तला हुआ है तो थोड़ा सा नुकसान देता है। तो यहाँ पे आटा बना के मैंने उसको रख दिया है जिससे कि वो सॉफ्ट हो जाए। और आलू जो है मैंने कर लिए उससे क्या है ये कद्दूकस से कद्दूकस कर लिए मैंने उसको। और इसमें मैंने डाल दिया नमक, मिर्च और जी थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा कुटा हुआ धनिया। प्याज मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि कान्हा जी को भोग लगाना है तो मैं प्याज नहीं डाल रही हूँ इनमें। आज मैं बिना प्याज के ऐसे ही सिंपल आलू के पराठे बना रही हूँ। तो सारे मसाले डाल के आपस में मिक्स कर लेंगे और फिर बना लेंगे फटाफट से आलू के पराठे। तो बस जी यहाँ पे मैं बनाने लगी हूँ पराठे आलू के। तो कोशिश कीजिए जब भी आप पराठे बनाएं आलू के, मूली के, किसी भी चीज़ के, उनको जितना आप हो सके हाथों से बड़ा करिए या हाथों से मतलब बनाइए, बेलन का इस्तेमाल कम करें। क्योंकि जब हम बेलन का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं तो ये क्या बोलते हैं इनको, पराठे फटने लगते हैं। तो जितना आप उसको हाथ से बढ़ा सकते हैं, जो अंदर की स्टफिंग है उसको हाथ से फैलाइए ज़्यादा से ज़्यादा। उसके बाद उसको बेलन से बेलिए और जोर लगा के तो बिल्कुल मत बेलिए पराठे को, नहीं तो उससे भी उसके फटके चिपकने के चांसेस रहते हैं। तो यहाँ तवे पे मैंने थोड़ा सा डाल दिया है तेल और उसके बाद पराठे को मैं डाल दूंगी उस पर। तो पराठा जब आपका दोनों तरफ से सिक जाए तब आप उस पर तेल या घी जो भी लगा रहे हैं वो लगाइए, तभी आपका जो पराठा है वो फूलेगा। जब आप एक साइड आंच लगाते हैं, मतलब एक साइड से पराठा सिक जाता है और दूसरी साइड से नहीं सिकता और हम उस पर तेल लगा देते हैं तो पराठे नहीं फूलते। तो ये चीज़ मैंने खुद ट्राई कर की है तब मैं आपको बता रही हूँ। तो देखिए जो मेरे पराठे हैं, जितने भी मैंने पराठे बनाए हैं सारे फुल्ले हैं ऐसे ही। तो जब भी आप पराठे बनाएं ध्यान रखिए कि दोनों तरफ से सिकने के बाद ही उसके ऊपर ऑयल लगाएं। तो बस यहाँ पे मैं पराठे बना लूँगी और दही के साथ हम खाएंगे इनको। तो सबसे पहले कान्हा जी को भोग लगा लगेगा। तो पराठे बना के यहाँ पे मैंने थाली लगा दी है और सबसे पहले अब जो पीयू है वो कान्हा जी को भोग लगा देगी। तो मैं कोशिश करती हूँ कि ज़्यादातर मेरी बेटियाँ ही उनको भोग लगाएं या उनको खिलाएं पिलाएं, क्योंकि वो भी बच्चे हैं और ये भी बच्चे हैं और बच्चे आपस में बैठ के बहुत अच्छे तरीके से खा पी लेते हैं बजाय बड़ों के।
तो कृष्णा भी देखिए इस टाइम पे उठ गया था और पीहू कान्हा जी को भोग लगा रही है। उसके बाद पीहू और रूही दोनों नाश्ता करने लगी, इनको भी मैंने दे दिया। और साढ़े आठ बजे जो पीहू है उसको जाना था स्कूल, तो यहाँ पे बस मैंने पहले फटाफट से सारा नाश्ता बना लिया और इनके नाश्ता करने के बाद मैंने पीहू के बाल बना दिए क्योंकि उसको फिर जाना था स्कूल। नाश्ता मैंने नहीं किया था अभी भी, मैं कहा चलिए ये चली जाएगी, पहले बच्चे चले जाएंगे तो उसके बाद मैं आराम से टेंशन फ्री होके बनाऊंगी नाश्ता। तो यहाँ पे मैंने पीहू की दो चोटियाँ बना दी हैं और रूही के भी बाल बांध दिए हैं। और उसके बाद बस जो है पीहू वो सॉरी पीहू जाएगी स्कूल, रूही तो नहीं जाएगी। रूही की अभी भी ऑनलाइन क्लासेज चली हुई हैं, लेकिन रूही की पीहू की ऑनलाइन क्लासेज अब बंद हो गई है। तो दोनों बेटियों के बाल बांध दिए हैं यहाँ पे मैंने। और ये देखिए कृष्णा भी हो गया है बाइक पे बैठ के तैयार, क्योंकि इसको भी जाना था पीहू दीदी को छोड़ने के लिए, तो ये भी जा रहा था। तो देखिए बस यहाँ पे पीहू जा रही है स्कूल और इसके डैडी भी। तो आठ बज के बीस मिनट हो रखे थे जब ये चले गए थे इसको पीहू को छोड़ने के लिए। और ये भी उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा जो काम है पीहू रूही का स्कूल का करवाया, क्योंकि इनका ऑनलाइन काम आता है, रिवीजन वर्क चला हुआ है बच्चों का। अब सितंबर में इनके हाफ ईयरली एग्ज़ाम भी हैं, तो उसके लिए भी अब प्रिपरेशन हो रखी है। तो रूही का थोड़ा सा काम करवाने के बाद मैं यहाँ पे कर रही हूँ अब नाश्ता। रूही ने कर लिया था लेकिन मैं फिर भी उसे खिला रही हूँ। तो जी बस नाश्ता करने के बाद मेरा बचा है किचन का काम। और तो जी नाश्ता करने के बाद यहाँ पे मैं किचन में आ गई हूँ नाश्ते के बर्तन करने के लिए साफ़। तो नॉर्मली जो मेरा काम है नौ साढ़े नौ बजे तक ख़त्म हो जाता है। अगर बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं तो साढ़े दस बज जाते हैं, अगर बच्चे स्कूल जा रहे हैं तो साढ़े नौ बजे तक मेरा काम जो है सुबह का ख़त्म हो जाता है। झाड़ू पोछा साफ़ सफाई, कपड़े मैं मोस्टली शाम को ही धोती हूँ, तो क्योंकि एक तो यहाँ पे बाहर मतलब मौसम ख़राब रहता है तो सुबह के टाइम तो धूप निकल जाती है लेकिन शाम को बादल हो जाता है, तो इसीलिए मैं शाम को धो के रख देती हूँ कपड़े। और देखिए बस यहाँ पे अब किचन में जो सिंक वगैरह है, बर्तन वगैरह है साफ़ करके मैंने कर ली है गैस भी साफ़। तो मेरा जो किचन का काम है वो हो गया है पूरा। और इसके बाद जो है मैंने कपड़े धो रखे थे शाम के, कुछ कपड़े मैंने शाम ही फैला दिए थे क्योंकि कपड़े ज़्यादा हो रखे थे, दो तीन दिन से धोए नहीं गए थे मेरे से। तो कल दिन में मैंने धोए नहीं थे क्योंकि बृहस्पति था, तो मैंने शाम के टाइम धो के कपड़े रख दिए थे। कुछ फैला दिए थे तो वो रात को सूख गए थे, मतलब यहाँ चदरें वगैरह थी, बेडशीट वगैरह, तो वो मतलब फैला दिए थे मैंने रात को, जो नए कपड़े थे बच्चों के वो भी। तो यहाँ पे बस जो बाकी के बच्चे हैं वो मैं फैला दूँगी। और अंकल की गाड़ी भी नहीं थी यहाँ पे, तो इसी वजह से फैलाने में भी आसानी हो जाती है, नहीं तो गाड़ी खड़ी रहती है तो कपड़े फैलाने में थोड़ी दिक्कत होती है। तो जी कपड़े वगैरह फैला के, जो कपड़े उतार के रखे थे मैंने यहाँ से फैलाए हुए, जो रात को फैला दिए थे मैंने धो के, तो उनको भी तह लगाना रह गया था।
तो ये छोटे छोटे से काम जो है ये चलते रहते हैं फिर भी, मतलब जो मेन मेन काम है हमारे साफ़ सफाई, नाश्ता पानी सब कुछ हो जाता है। तो यहाँ पे अब चल रही है रूही की क्लास, ऑनलाइन क्लास इसकी चलती है नौ बजे से ग्यारह बजे तक, दो क्लासेस चलती हैं इसकी। तो बस यहाँ पे देखिए अब मैं आ गई हूँ इस रूम में सफाई करने के लिए, क्योंकि सुबह इसकी मैंने बेडशीट साफ़ नहीं करी थी, कृष्णा सोया हुआ था जब मैं सफाई कर रही थी। तो अब मैं इसकी बेडशीट बिछा दूँगी झाड़ के। और भी जो कमरों में थोड़ा बहुत सामान है, मतलब बच्चे फैला के जाते हैं, स्कूल गए हैं बच्चे या कुछ भी किताबें वगैरह, तो मैं उनको भी ठीक करके रख देती हूँ। तो एक बार जो है नाश्ता पानी करने के बाद, मतलब सारा काम निपटाने के बाद एक बार पूरे घर की मैं दोबारा क्लीनिंग करती हूँ, मतलब झाड़ पोंछ करके मैं फिर से झाड़ू वगैरह लगा देती हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो कल शाम के कपड़े धोए हुए रखे थे उनको मैं तय लगा के रख दूँगी, नहीं तो फिर ये पड़े रहेंगे। और जो प्रेस करने के कपड़े थे वो मैंने प्रेस करने के लिए दे दिए थे इनको कल शाम ही जो थे मतलब इनमें, और जो तय करके रखने के थे वो मैं तय करके रख दूँगी। और मेरी ये आदत है कि जब भी मैं कपड़े तय करके अलमारियों में लगाती हूँ तो मैं हमेशा अलमारियों को ठीक करके रखती हूँ, क्योंकि बच्चे जो हैं वो फैलाते रहते हैं, कपड़े उठाते एक हैं तो और दो गिरा देते हैं। तो इसलिए जब भी मैं कपड़े लगाती हूँ, कपड़ों की तय करके रखती हूँ, तो मैं अलमारियों को ज़रूर से सही करती हूँ। तो इससे क्या होता है कि जब भी मैं सफाई करती हूँ, वैसे जो प्रॉपरली सफाई होती है तो मतलब मेरा टाइम बच जाता है, इनको मुझे सेट करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, क्योंकि ऑलरेडी वो साफ़ हो रखी होती है इतनी। तो जी यहाँ पे बच्चों की अलमारी कर दी है मैंने सेट, और अब मेरे रूम की अलमारियाँ हैं जो मतलब मैं कपड़े रखूँगी लेके जाके, साड़ियाँ वगैरह सारी हैं। कृष्णा के डैडी भी हमारे बहुत मतलब जैसा एक कपड़ा उठाते हैं, पहनना नहीं है तो उसको तय खोल के रख देते हैं ये, तो ये भी बहुत फैलाते हैं। तो यहाँ पे जो बच्चों के कपड़े हैं नए वो मैं रख दूँगी डब्बों में। तो बच्चों के जितने भी नए कपड़े होते हैं मैं डब्बों में ही रखती हूँ, उनको डब्बों से बाहर नहीं रखती। तो इसीलिए बस मैं सारे डब्बे संभाल के रखती हूँ। तो उनको देख के हमेशा ऐसा लगता है सबको कि मैं नए कपड़े लेके आई हूँ, पर ऐसा नहीं है। लेकिन जितने भी कपड़े होते हैं बच्चों के नए तो मैं उनको डब्बों में ही रखती हूँ उनके। तो यहाँ पे इनके वाली अलमारी सही कर दिया मैंने, यहाँ पे मैं अपने वाली अलमारी सही कर रही हूँ, कपड़े वगैरह रख देती हूँ। और चूड़ियाँ जो है मेरी सबसे ज़्यादा चूड़ियाँ फैलती हैं, क्योंकि इनको रखने के लिए मेरे पास प्रॉपरली जगह नहीं है कि कहाँ मैं इन्हें रखूँ। तो जब भी मैं इनको उतारती हूँ के रखती हूँ तो ये ऐसे ही रखती रखी जाती है। फिर जब मैं अलमारी सेट करती हूँ तब मैं रखती हूँ। तो जी सारा काम करने के बाद अब मैं बना रही हूँ अपने लिए चाय, क्योंकि सारा काम करके एक बार मैं चाय पीती हूँ आराम से रिलैक्स होने के लिए। तो जी बस चाय पी के मैं करूँगी थोड़ा सा आराम। यहीं पे ही रूही की क्लास भी चल रही है तो यहीं पे ही मैं लेट जाऊँगी सोफ़े पे। तो जी ये था बस आज का मेरा रूटीन, EarlyMorningRoutine. कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। तो जी फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। आप लोग अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। नमस्ते।